कोरोना के उपरां विश्वबर में एक मंदी जैसे स्थिती आई ओफिशेल्स काम करने के लिए नहीं आपाई इसके लिए भारत से जो स्टूडेंट्स जो वार्कफोर्स अस्टेलिया जा रहे थे उनको भीशा देने में थोड़ा स्लो हो गई थी प्रोसेस जब पिछले साल म नद्यावद्धी में कौार्ड की फोरμ पे हमारे माननिय प्रधान मंद्रण नरेंदर मोदी जी अस्टेलिया की मानन न centuries परीदान मंद्रण चरच्चा किये इस विशेप में अच्छी चरचा हूई पिर मैं अस्टेलिया गया था उस विशेप में इस्विशेप में डिट जिसके कारण भीशा जल्दी लोगों को मिले पिछले पांच-छे महने में लगभग तीन-चार लाख भीशा का पेंडिन्सी घट गई और एक साइजबूल नंबर है आज भी उसकी चर्चा हुई बाइलेटरल फोरॉम में उसमें वो महत्तों दे रहे हमारी अंडरोद को महत् दो दे रहे हैं अच्छी बात आज हुई है अस्टेलिया ने भारत की क्रिशी खेत्र में अग्रिकल्चरल सेक्टर में स्कील क्यापासिटी बढ़े स्कील लोगों की संक्षा बढ़े इसके लिए उन्होंने वान पॉइंट टू मिलियन की एक का अने वाले धेड़ साल में उससे को ही है थे लेन इन्वर्सिटी और भारत की इंस्टीश्यचिंग के सथ मिलके नए अकॉर्स बनाना ठेनींग् ट्रेनर्ट की करना उसकी क्या पैσιटी बाढ़ाना उस पे खर्चा किया जाएगा जिसके करण भारत की जो एक इमर्जिंग एरिया न्यू एग्री के एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर है भारत में नाना यूरिया आ गिया है भारत में ड्री पिरीगेशन की संख्या बढ़ रही है भारत में द्रोन तेजी शे एग्री इंफ्रास्ट्रक् होती है यह अस्टेलिया की कोलाबरिशन हमें मदद करेगी उससे लेके स्कील लेवलेमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग स्कूल हाइर एजुकेशन डिप टेक रिसर्च यह सारे इलाका में अस्टेलिया के साथ एक होलिस्टिक अंडिस्टर्णिंग हमारी बढ़ रही है अस्टेलि की छात्र भारत आएं दोनों की इंस्टीशनल लेवूबिल पे स्कूल लेवल पे कॉलेज लेवल पे इन्सेटी लेवल पे इंस्टीशनल लेवल पे एक्रिमेंट और एंगेज्मेंट बढ़े यह आज एक नया framework हम बना रहे हैं हम बहुत उस्षाइद हैं दोनों देश उन्हों ने भी भारत की राष्टिय सिक्षा निति को appreciate किया है वो भी मानते हैं विश्व की global अर्थनिति में एक इंजिन के रूप में काम कर सकता है ऐसे सब अच्छे चर्चाज हुई है